इस साल जब मुंबई वर्सेस गुजरात का फर्स्ट मैच हुआ था और मुंबई हार गया था, पूरा इंस्टाग्राम मीम से भर गया था कि हार्दिक को क्या लगता है, हार्दिक की वजह से गुजरात दो टाइम्स ipl फाइनल खेला है। नहीं जी, नेहरा जी की वजह से। नेहरा जी तो नारियल पानी पी के किसी को भी हरा देता है। अच्छा, बिना हार्दिक का गुजरात हैंडीकैप्ड हो चुका है। हर एक मैच पे डिफरेंट प्लेइंग इलेवन। लास्ट दो साल में इतने सारे चेंजेस नहीं थे गुजरात के प्लेइंग इलेवन में जितना इन सात मैचेस में हो गया था। बिना हार्दिक का इनका प्लेइंग इलेवन कॉम्बिनेशन नहीं बन रहा है, और कहां से बनेगा ना। आपके पास एक रिलायबल मिडिल ऑर्डर बैट्समैन है, ना टॉप ऑर्डर बैट्समैन है, ना फिनिशर है। और हार्दिक तीनों काम कर सकता था, वो फिनिश भी कर सकता था, मिडिल ऑर्डर में भी बैट कर सकता था, टॉप ऑर्डर में भी बैट किया है गुजरात के लिए, और बॉलिंग भी डालता था और विकेट भी लेके जाता था। आप एक बार जाके हार्दिक के लास्ट दो साल का परफॉर्मेंस देख लो गुजरात के लिए। Hardik's trade has destroyed Gujarat completely. और ये लोग नेक्स्ट ईयर मेगा ऑक्शन पे भी हार्दिक का रिप्लेसमेंट ढूंढ नहीं पाएंगे। कहां पे मिलेगा? टू बी वेरी ऑनेस्ट मिलेगा ही नहीं। एनीवे शुरू से शुरू करते हैं। rishabh pant टॉस जीत के फील्डिंग चुनता है, और क्योंकि डेविड वार्नर अनअवेलेबल था कल के मैच के लिए, तो सुमित कुमार आए प्लेइंग इलेवन में। और गुजरात के प्लेइंग इलेवन में बहुत सारे चेंजेस थे फिर से। रिद्धिमान साहा वापस आ गए क्योंकि David Miller फिट हो गए, वो आ गए। Sandeep Warrier in place of Umesh Yadav. इतने सारे चेंजेस, और गुजरात का बैटिंग लाइनअप बहुत ज्यादा वीक है। आप देख लो, Wriddhiman Saha, shubman Gill, Sai Sudharsan, Abhinav Manohar, David Miller, Rahul Tewatia, और इंपैक्ट में बैट्समैन शाहरुख खान। एक भी रिलायबल बैट्समैन है ही नहीं। इस टीम को जीतने के लिए shubman gill या साई सुदर्शन, इन दोनों में से एक को पूरा बीस ओवर खेलना पड़ेगा। बहुत बीस ओवर नहीं तो एटलीस्ट सिक्सटीन सेवनटीन ओवर्स तक एक ओपनर को खेलना ही पड़ेगा, तब जाके गुजरात जीतेगा, वरना चांस ही नहीं है, चांस ही नहीं है जीतने का। सेकेंड ओवर पे shubman gill आउट, ड्राइव करते हैं सीधा पृथ्वी शॉ के हाथ में। उसके बाद फोर्थ ओवर में Wriddhiman Saha out, played on, ball bat पे लग के स्टंप पे चला गया। रिद्धिमान साहा भी सोच रहा है कि दिनेश कार्तिक, संजू सैमसन, ईशान किशन, rishabh pant सब टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए ऑडिशन दे रहे हैं, मैं भी टेस्ट टीम के लिए ऑडिशन दे देता हूं। दस गेंदों पे दो रन। फिफ्थ ओवर पे Sai sudharshan run out, suicide किया भाई, हाथ पे बॉल मार के भाग गया। फाइनली सुमित कुमार ने अपना कंट्रीब्यूशन दिया है दिल्ली के लिए एज ए फील्डर, क्योंकि बैटिंग उनसे होता नहीं, बॉलिंग में उनसे नहीं होता है। David Miller पावर प्ले में बैटिंग करने आ जाता है। लास्ट आपने कब David Miller को पावर प्ले में बैटिंग करते हुए देखा है? साउथ अफ्रीका के लिए भी नहीं करता है। David Miller को भेज दिया पावर प्ले में, उसी ओवर में out. Brilliant catch by Rishabh Pant, brilliant catch and brilliant review. Umpire ने आउट नहीं दिया था। इस साल rishabh pant ने बहुत अच्छा विकेट कीपिंग किया है। नाइन्थ ओवर डालने आता है ट्रिस्टन स्टब्स, जो एक विकेट कीपर है। मुझे नहीं लगता कि ट्रिस्टन स्टब्स ने इससे पहले जिंदगी में बॉलिंग डाला होगा।
ट्रिस्टन स्टब्स आता है बॉलिंग डाले नाइन्थ ओवर, पहले अभिनव मनोहर आउट, उसके बाद जीटी अपना इंपैक्ट प्लेयर भेजते Shahrukh Khan with zero impact, पहले बॉल पे स्टम्प्ड। एक ही ओवर में ट्रिस्टन स्टब्स दो विकेट लेके गए विकेट कीपर। और rishabh pant भी ट्रिस्टन स्टब्स से हिंदी में बात कर रहे हैं कि पकड़ के डालते रहे, जैसे कि ट्रिस्टन स्टब्स को हिंदी आता है। क्या चल रहा था? नौ ओवर के बाद गुजरात का स्कोर होता है 54 फॉर 6, कंप्लीट कोलैप्स। उसके बाद राशिद थोड़ा बहुत बैटिंग कर लेता है, 24 बॉल 31, और 18 ओवर के अंदर गुजरात ऑल आउट, 89 पे all out. Terrible performance, terrible. Last दो साल में शायद एक भी मैच नहीं होगा कि गुजरात एस, इस तरीके से हारा है या फिर इस तरीके से बैटिंग किया है, एक भी मैच। तो दिल्ली को मौका मिल गया अपना रन रेट सुधरने का, और ओपनिंग करने आता है Fraser McGurk और पृथ्वी शॉ। पहले बॉल पे Fraser McGurk छक्का, दस गेंदों पे बीस बना के आउट हुआ है Fraser McGurk. श्रेयस अय्यर के बाद अगर कोई बैट्समैन सबसे गंदा, सबसे घटिया बाउंसर को खेलता है वो है पृथ्वी शॉ, और one of the worst fielder भी है पृथ्वी शॉ वर्ल्ड का, one of the worst. Prithvi Shaw out, उसके बाद आते हैं Abhishek Porel seven balls fifteen out, Shai Hope ten balls nineteen out. Power play में चार विकेट जाता है दिल्ली का, लेकिन क्या फर्क पड़ता है, वो लोग कल बैटिंग करने आए या रन रेट को बढ़ाने के लिए। 8.2 ओवर्स पे चेस कर रहता है दिल्ली 90 रन, रन रेट को बहुत ऊपर लेके आया है और दिल्ली अभी पॉइंट्स टेबल पे नंबर सिक्स पे आ गए। ब्यूटीफुल। गुजरात का बारे में एक बात करता हूं, shubman gill के बारे में एक चीज कह देता हूं, उसका कैप्टनसी इन सात मैचेस में बहुत ऑर्डिनरी था, बहुत ऑर्डिनरी, बहुत सारे जगह में वो पैनिक था। जब आपका बेस्ट बॉलर राशिद खान है, आप राशिद खान को दो ना, 90 का टारगेट है, आप राशिद खान को बॉलिंग पे लाओ। इतना लेट लाया राशिद को और संदीप वॉरियर को तीन ओवर दे दिया है। कौन सा संदीप वॉरियर, कौन सा बुमराह है, उसको तीन ओवर देने का कुछ मतलब ही नहीं समझ में आया मेरे को। दिल्ली की टीम के बारे में थोड़ा बहुत बात कर लेते हैं। ओपनिंग करना आता है Fraser McGurk, जो one of the best young talent है ऑस्ट्रेलिया में, और वो कुछ भी कर सकता है, कुछ भी कर सकता है। उसके बाद Prithvi Shaw, David Warner, Rishabh Pant, Tristan Stubbs, बहुत स्ट्रॉन्ग बैटिंग लाइनअप है दिल्ली का। और बॉलिंग भी देख लो, कुलदीप यादव, कल तो कुलदीप ने एक भी विकेट नहीं लिया, फिर भी जीटी का यह हाल था। कुलदीप यादव, मुकेश कुमार, ईशांत शर्मा, खलील अहमद, अक्षर पटेल। खलील भी बहुत अच्छा बॉलिंग कर रहा है पावर प्ले में इस साल, और अक्षर भी काफी अच्छा बॉलिंग कर रहे हैं। बहुत बैलेंस साइड दिख रहा है दिल्ली का और बहुत ही स्ट्रॉन्ग साइड दिख रहा है। दिल्ली का एक ही प्रॉब्लम है, हर एक साल इनका ये प्रॉब्लम रहता है कि फर्स्ट चार पांच मैच हारने के बाद ही इनको अपना परफेक्ट बेस्ट प्लेइंग इलेवन मिलता है, which cost Delhi a lot. अगर दिल्ली एक गलती नहीं करता ना कि चार पांच मैच लग जाता है उनको, उसके बाद प्लेइंग इलेवन मिलता है। अगर पहले मैच से बेस्ट प्लेइंग इलेवन लेके आते हैं तो दिल्ली का आज ये हाल नहीं होता और टॉप में होते। और मुझे अभी भी लगता है कि दिल्ली इस साल अपसेट कर सकता है किसी को भी, उन पे वो पोटेंशियल है कि वो टॉप फोर पे आ सकता है। मैच जितना छोटा, रिव्यू भी उतना ही छोटा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।